हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका नए वीडियो के साथ। और फटाफट सेशन को लाइक करता है सभी लोग, सेशन को सब्सक्राइब कर लें और क्लास में जुड़ जाएं, है ना। आपका क्लास का टाइम हो चुका है। नमस्ते भैया, नमस्ते सभी को, है ना। चलिए भैया क्लास स्टार्ट करें, सभी लोग जुड़ चुके हैं आई थिंक। और अब हम सेशन को स्टार्ट करते हैं। अगर सभी लोग बच्चे आ चुके हैं तो एक बार फिर से सभी लोग लाइक कर दें, जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही जो वीडियो हैं, जो लेक्चर हैं, आपको डेली अपलोड इसी चैनल पर मिलेंगे, है ना, जो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। PGT के लिए हो, चाहे वो आपका जीआईसी के लिए हो, है ना, प्रवक्ता के लिए, और चाहे आपका डीएसएसबी के लिए हो जो दिल्ली की नई वैकेंसी अभी आई है, या आपका नेट के लिए हो, KVS, NVS सभी के लिए परफेक्ट वीडियो रहेंगे ये, कोई दिक्कत नहीं रहेगी, ये हम आपको आश्वासन दिलाते हैं। चलिए आपका स्टार्ट करते हैं। अगर पिछले लेक्चर आपने नहीं देखे हैं तो उसको भी देख लेना, प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर लेना। TGT, PGT, GIC, NET के लिए प्लेलिस्ट बनी हुई है बाकायदा, उसमें आप देख सकते हैं, है ना। चलिए प्रश्न नंबर सिक्सटी, इसके पहले फिफ्टी नाइन डिस्कस हो चुके हैं, इसलिए हम सिक्सटी पे लेकर के आए हैं। कह रहा है डीपी मुखर्जी के लिए निम्नलिखित में से क्या सही है? ए है वह एक संस्कृति शास्त्री नहीं थे, बी कह रहा है वह एक सामाजिक दर्शन नहीं थे, सी कह रहा है वह सर्वेक्षण से जुड़े नहीं है, डी है वह एक आराम कुर्सी वाले सामाजिक आलोचक नहीं थे। डीपी मुखर्जी का प्रश्न बहुत ही प्यारा प्रश्न है, ये इंडियन थिंकर थे, है ना, सभी ने जानते हैं। बिल्कुल इसका राइट आंसर पहला, ये सभी बच्चों ने सही आंसर दिया है, वह सर्वेक्षण से नहीं जुड़े, है ना। एक बार फिर से बता दें, जिन बच्चों को Paid class लेना है वो डिस्क्रिप्शन में नंबर आपको मिल जाएगा, उस पर जा करके आप कांटेक्ट कर सकते हैं, सीधे डायरेक्ट हमसे ही आपका कांटेक्ट होगा, है ना। और Paid class लें, लाइव क्लास लें, आनंद लें उसका, मात्र दो सौ पचास रुपये में आपको पे करना है और महीने भर की क्लास मिलेगी आपको, है ना। डेली अपलोड होगी, डेली आपको मिलेगा, उसका वीडियो मिलेगा, लेक्चर मिलेगा बाकायदा अपलोड वाला, लाइव क्लास मिलेगी और रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हैं वो भी मिल जाएगी, है ना। पीडीएफ मिलेगी आपको, गाइडेंस मिलेगा सही। सिक्सटी वन सर्वहाराकरण का अर्थ है, देखो भाई लाइक जरूर करते हैं बच्चे, आप लोगों ने लाइक बहुत कम किया है, क्लास तो सभी लोग देखते हैं, लाइक बहुत कम करते हैं। ए है मजदूरों में वर्ग चेतना, बी है मजदूर वर्ग की क्रांति, सी है वेतन श्रमिकों की बढ़ती संख्या, और डी है पूंजीपतियों में प्रतिस्पर्धा। सिक्सटी वन अगर सही नहीं दिख रहा है तो क्वालिटी थोड़ा बढ़ा सकते हैं आप लोग, है ना, आपको क्लियरिटी दिख जाएगा। ओके, सिक्सटी वन का आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, वेतन श्रमिकों की बढ़ती संख्या, यानी कि सर्वहाराकरण का एग्जाम्पल होता है वेतन श्रमिकों की बढ़ती जनसंख्या। मार्क्स के अनुसार देखें तो सामाजिक वर्गों की रचना अर्थव्यवस्था के उत्पादन के संबंधों के आधार पर होती है। क्लियर है इतना? देखो थोड़ा बहुत बता देते हैं प्रश्न से रिलेटेड, जिससे आपकी जिज्ञासा शांत हो सके। सिक्सटी टू, अंकल शब्द का अर्थ है वर्णात्मक संज्ञा, विरोधाभासी संज्ञा, विशिष्टात्मक संज्ञा, संकुचित संज्ञा। अंकल बहुत ही प्यारा प्रश्न है, ये पिछली बार PGT में पूछा जा चुका है। सिक्सटी टू, बिल्कुल ए वर्णात्मक संज्ञा होती है, है ना, क्योंकि अंकल एक वर्णात्मक संज्ञा है। मॉर्गन ने इसको बताया था कि नातेदारी को वर्णात्मक एवं वर्णनात्मक दो श्रेणियों में बांटा था, वर्णात्मक और वर्णनात्मक, है ना। पढ़ा है सभी बच्चों ने? सब लोग कह देंगे यस सर यस सर मैंने पढ़ा है, लेकिन लगता है किसी ने नहीं पढ़ा है, इसलिए हम बता देते हैं, व्याख्या करना जरूरी है। अगला है सिक्सटी थ्री, सामाजिक अनुसंधान के चरणों का सही क्रम बताइए। जैसे पहला में दिया है विषय निर्धारण, कल्पना निर्माण, तथ्य विश्लेषण, तथ्य संकलन। बी के आपका परिकल्पना निर्माण, विषय निर्धारण, तथ्य संकलन, तथ्य विश्लेषण। सी के आपका विषय निर्धारण, परिकल्पना निर्माण, तथ्य संस्करण और तथ्य विश्लेषण। डी दिया है। इसी प्रकार से बता सकते हैं। प्रश्न नंबर सिक्सटी थ्री, जब आप रिसर्च करते हैं तो आप जो चरणों का जो क्रम बनाते हैं उसको आप क्या कहते हैं या किस नाम से जानते हैं, किस प्रकार से आप अपनी जो रिसर्च की जो अनुसंधान चरणों का सही क्रम रखते हैं। अगर आप लोग रिसर्च पढ़ा होगा बाकायदा तो आप बत, बिल्कुल बता सकते हैं, इतना हम आपको जानकारी रखते हैं कि आप बता सकते हैं। देखो सी होता है, अगर नहीं जानते तो हम बता देते हैं ना, हम बताने के लिए ही तो बैठे हैं। सबसे पहले आप विषय निर्धारण करेंगे, उसके बाद एक परिकल्पना का निर्माण करेंगे, हाइपोथेसिस बोलते हैं। उसके बाद आप जो डेटा है उसको संकलन करेंगे, उसके बाद तत् जो डेटा आपने लिया उसका विश्लेषण करेंगे, यानी कि कितना डेटा हमारे लिए परफेक्ट है, है ना। इसी प्रकार के आपका चला जाएगा सी। अगला है आपका सिक्सटी फोर, ये रहा किराया एक हिंदू परिवर्तन नहीं कर सकता, वह डॉट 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 है। ये है पैतृक घर, बी आपका वर्ण, सी है जाति और डी है धर्म।
इसका आंसर हो जाएगा आपका जी, सी, जाति, क्योंकि सामाजिक जाति ही होती है, है ना। सिक्सटी फोर का है, क्योंकि एक हिंदू जाति परिवर्तन नहीं कर सकता। कास्ट में जिस जाति में आप पैदा हुए उसको आप नहीं बदल सकते, बता कहा सभी बदल सकते हैं, आप घर बदल सकते हैं, आप वर्ण बदल सकते हैं, आप अपना धर्म बदल सकते हैं, लेकिन जाति नहीं बदल सकते, है ना। अगला है sixty five, L A M P S का सही रूप क्या है? ये है लार्ज एरिया मल्टीपर्पज सोसाइटी, बी के आपका long area multipurpose society, C है lengthy area multipurpose society, D है ऊपरी में से कोई नहीं। L A M P S, देखो इसका मतलब की बात करें तो लार्ज एरिया मल्टीपर्पज सोसाइटी हो जो जनजातीय कृषक और आदिवासी उपभोक्ता के बीच एक मध्यस्थम एजेंसी मानी जाती है। इसका राइट आंसर आपका बिल्कुल ए हो जाएगा, large area multipurpose society. Clear है बेटा? अगला आपका सिक्सटी सिक्स, थोड़ा दिख नहीं रहा है आई थिंक बच्चों को, ये रहा, अब क्लियर दिख रहा होगा। मुसलमानों में शरीयता होती है या होता है, ये है पैगंबर के बीच आचरण का पालन करना, बी के आपका इस्पात के सिद्धांतों का पालन करना, सी है विवाह परिवर्तन और विरातन के संबंधों में नियंत्रण, और डी आपका हराम और हलाल के बीच अंतर। सिक्सटी सिक्स, बिल्कुल सिक्सटी सिक्स का भाई आंसर हो जाएगा सी, है ना। इसको बताता है कि शारीरता यानी कि शरीरता जिसे शरिया कानून या इस्लामी कानून भी कहा जाता है, इसमें विवाह, परिवारों और विरासत से संबंध में मिला लिखा है। अगला है आपका सिक्सटी सेवन, कह रहा विश्व राज्य की कल्पना किसने की थी? विश्व राज्य की कल्पना कौन करता है भाई? बहुत ही प्यारा प्रश्न है, ये सभी लोग जानते हैं, अरविंद साहब करते हैं ना। अरविंद ने एक ऐसे विश्व राज्य की कल्पना की थी जो स्वतंत्र राष्ट्र का संघ होगा, है ना। और ये थोड़ा छोटा कर लेते हैं, आई थिंक सभी बच्चों को दिख जाएगा। और इसकी सूची हम वो कूट लेखन हम अगले क्वेश्चन बता देंगे अभी, है ना। आप पहले पढ़ लीजिए, दोनों सूची हैं। पहली सूची आपका लुई ड्यूमा, युगंध सिंह, के एम पनिक्कर और डेनियल थॉर्नर। और दूसरी सूची में Hindu society and the cross road. दूसरा कह रहा है the politics away of the tradition society, C आपका ह्यूमन हायरार्की, और चौथा आपका modernisation of Indian tradition. Okay, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या लिख सकते हैं, हम थोड़ा उसकी व्याख्या बता देंगे आपको। ये रहा क्लियर। कूट लेखन आपकी ये रहा, आप देख सकते हैं, है ना। कूट लेखन देख लीजिए, फिर हम आपको आंसर पे फटाफट ले चलते हैं। आ, इसका देख लिया सभी बच्चों ने, ये देख लीजिए किसकी कौन पुस्तक है। चलिए देखो इसको हम बता देते हैं आपको, है ना। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा B. Okay, B clear answer है, आप देख सकते हैं, मिलान कर लीजिएगा। अगला है आपका 69, पिता की बहन की पुत्री के साथ जब आप विवाह करते हैं उसको क्या कहते हैं? Sororate, pattern, cross marriage marriage, endogamy या हाइपोगैमी। आई थिंक बहुत बच्चों ने पढ़ा हुआ है इस प्रश्न को, लगातार कई बार पढ़ा जा चुके हैं तो हमें रटा हुआ है। राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। विषमलिंगीय सहोदरजनों की संतान यानी कि ममेरे फुफेरे भाई बहन के बीच होने वाला जो विवाह होता है उसे आप विलिंग सहोदरजन विवाह के नाम से जान सकते हैं। क्लियर है बच्चा? वेरी गुड, है ना, क्लियर ही होगा। 17, निम्नलिखित में से कौन समिति नहीं है? एक पार्क में टहलने वाले जो वृद्ध व्यक्ति टहलते हैं, या श्रमिक संघ या बोट क्लब या टेनिस क्लब, कौन सा जो है समिति नहीं है? एसोसिएशन जिसको इंग्लिश में कहा जाता है, ये बेसिक कॉन्सेप्ट का बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। समिति किसी विशेष उद्देश्य के लिए बनाई जाती है, जब उद्देश्य पूरा हो जाता है तो समिति वहीं समाप्त हो जाती है, लेकिन संस्था समाप्त नहीं होती आपकी। जो नियम कानून की एक प्रणाली जो व्यवस्था होती है, जैसे विवाह आपका है, संस्था है, विश्वविद्यालय संस्था है, विश्वविद्यालय संस्था है भी है, समिति भी है, है ना। प्रश्न नंबर 17 का एक पार्क में टहलने वाले वृद्ध व्यक्ति, राइट आंसर हो जाएगा आपका ए। अगला है 71, क्या निम्न में से किस विशेषता का संबंध समिति से है? सामान्य उद्देश्य, स्वतः विकास, विशिष्ट उद्देश्य या अनिवार्य सदस्यता। देखिए अभी हम बता चुके हैं इस प्रश्न को, 71 का शायद एक मिनट भी नहीं लगाएंगे इसको आंसर देने में। समिति की क्या विशेषता होती है? बिल्कुल विशिष्ट उद्देश्य होता है भाई, है ना। किसी उद्देश्य के लिए ही तो हम समिति का निर्माण करते हैं। समिति का निर्माण इसलिए तो किया जाता है। ऐसे जब समिति आपकी हो जाती है तो आपका वो अपने अपने लोग अपनी अपनी जगह चले जाते हैं। जैसे गांव में देखते हैं हम लोग, है ना, बाढ़ आती है तो लोग सब इकट्ठा मिल करके बाढ़ को रोकने के लिए जो व्यवस्था करते हैं, जब वो हो जाता है तो सब लोग अपने उस समिति से विच्छेद हो जाते हैं। 62 है, ग्राम नगर अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? एल वर्थ द्वारा, बी क्या आपका आर रेडक्लिफ ब्राउन द्वारा, सी आपका गाल्विन द्वारा और डी है वर्गल द्वारा। 72, ग्राम नगर अवधारणा का प्रतिपादन जो है किसने किया था? बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, गाल्विन द्वारा, क्योंकि ग्रामीण एवं नगरीय समुदायों की जो पारस्परिक अंतर्जातीय द्वारा जनित एवं पुर्तगालन की अवधारणा का प्रतिपादन आपका ग्राम नगरीकरण जिसको कहते हैं, है ना, इसलिए रचना चार्ल्स जे गाल्विन ने की थी। अगला आपका 73, अणुवादी परिवार की अवधारणा की गई है मर्डक द्वारा, बॉनर द्वारा या दुर्खिम द्वारा या जिमरमैन द्वारा। अणुवादी परिवार आई थिंक सभी लोगों ने पढ़ा होगा अणुवादी परिवार, इसका प्रयोग किया था जिमरमैन द्वारा, है ना। इसको तीन प्रकारों में बांटा था, न्याय, न्यायधारी और गृहस्थ परिवार और नाभिकीय परिवार, है ना। अगला आपका 74, अपराध शास्त्र का कौन सा संप्रदाय मानता है कि अपराधी जन्मजात होते हैं? ये किसने कहा था? सभी लोग जानते हैं, तो आप इसका आंसर बहुत जल्दी बता सकते हैं। इसको आपको लुम्ब्रोसो साहब ने कहा था कि अपराधी जन्मजात होते हैं, ये बनाए नहीं जाते, ये प्रारूपवादी होते हैं। राइट आंसर आपका 74 का बिल्कुल प्रारूपवादी संप्रदाय का ये कहना है। अगला आपका 75, थोड़ा छोटा कर देते हैं इसे, आई थिंक पूरा दिख जाए। ओके, अब दिख रहा होगा, है ना। चलिए, कथन और कारण। कथन कह रहा है अब हिंदू विवाह को संस्कार से अधिक संविदा समझा जाता है। कारण कह रहा है भारतीय समाज पर पश्चिमी विचारधारा का व्यापक प्रभाव पड़ा है। इधर आपका कूट लेखन के हिसाब से दे सकते हैं। ए है, ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है। बी कह रहा है बी आर दोनों सही हैं, ए आर की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। सी है, ए सत्य है परंतु आर गलत है। डी कह रहा है आपका, अ, कथन सही है किंतु कारण गलत नहीं, कथन डी में आपका कथन गलत है, कारण जो है गलत है लेकिन कथन सही है। 75 का आई थिंक आंसर बिल्कुल हमारे हिसाब से ए जाना चाहिए, दोनों सही है, है ना। हिंदू धर्म में विवाह को संस्कार के रूप में ही तो माना जाता है, परंतु पश्चिमी विचारधारा के फलस्वरूप विवाह एक संविदा का रूप ले लेती है, है ना, अगर आप देखेंगे। अगला 76, निम्नलिखित में से किसने भारत में जनजातियों के विकास के लिए सरकार को राष्ट्रीय उद्यान यानी कि नेशनल पार्क के नाम से सुझाव दिया था? गुरिये ने, मजूमदार या बोस ने या एल्विन एल्विन ने, बेरियल एल्विन का नाम है पूरा, किसने दिया था राष्ट्रीय उद्योग नेशनल पार्क? आंसर 76। लाइक तो आपका बनता है भाई, तो लाइक ठोको जरूर। अगर आप लाइक करेंगे तो हम और अच्छी अच्छी वीडियो लाएंगे और अच्छे तरीके से समझाने का जो है प्रयास करेंगे, है ना। तो भाई लाइक कर दो, आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाले हैं ये लेक्चर।
सेवेंटी सिक्स का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, डी, वेरियल एरविन ने। क्योंकि भारत में जनजातियों के विकास के लिए सरकार को राष्ट्रीय उद्यान बन, जो बनाने का सुझाव मानव शास्त्री थी ये बैरियल एल्विन, इन्होंने दिया था। अगला है सेवेंटी सेवन, महात्मा गांधी ने हरिजन शब्द का प्रयोग किया था सबसे पहले किस डेट में किया था? उन्नीस सौ तैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ चालीस। क्या कहा था? हरिजन शब्द का प्रयोग क्यों किया था भाई? जबकि गांधी, महात्मा गांधी भी इस वर्ग को अस्पृश्य शब्द के नाम से जान कहते थे, फिर उन्होंने हरिजन शब्द क्यों कहा था, किस डेट में कहा था? इसका आंसर आप नहीं, हम बता दे रहे हैं, राइट आंसर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ तैंतीस, क्योंकि हरिजन शब्द गांधी जी के द्वारा ही प्रचलित में आया है। प्रारंभ में गांधी जी इस वर्ग के लिए अस्पृश्य शब्द का प्रयोग करते थे और इन्होंने इसका नाम चेंज कर दिया। अगला है सेवेंटी एट, गोडार के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा बाल अपराध का सर्वप्रमुख कारण है? अनैतिक ग्रह, मानसिक दुर्बलता या खराब आर्थिक स्थिति या नगरीकरण। प्रश्न नंबर सेवेंटी एट, बिल्कुल मानसिक दुर्बलता। गोड़ा के सामने कहा था कि बाल अपराध का सर्वप्रथम मानसिक दुर्बलता ही कारण है। और इस सेशन का ये लास्ट प्रश्न है आपका, है ना। Seventy nine, the positive of women in Hindu civilization पुस्तक के लेखक कौन है? इंदिरा देवा, ए एस अल्तेकर या जे एन चौधरी या वाई बी दामले। तो लाइक जरूर कर दें सेशन को, है ना। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा करे तो लाइक तो कर दिया करें। और जो बच्चे देखो नए हैं, हम फिर से बता दे रहे हैं, वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके लिए ही फ़ायदेमंद है। जब आपको एक चैनल पर सारी जानकारी मिल रही है तो उस चैनल को आपको ज़रूर जो है सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और लाइक भी कर देना चाहिए, है ना। क्योंकि आप जितने लाइक करेंगे उतने ही अच्छी तरीके से वीडियो हम लाएंगे, है ना, उत्साह बढ़ता है हमारा। इसका हो जाएगा बी, अल्तेकर। क्लियर है बेटा? तो आप अगर सर का उत्साह बढ़ाना चाहते हैं और तो आपको लाइक ज़रूर करना होगा, है ना बच्चा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। एपिसोड ही एक तरीके से ये है ना, जैसे हम सीरियल देखते हैं वो एपिसोड चलते रहते हैं। हमने यहाँ सेवेंटी नाइन पर छोड़ दिया है, एट्टी पर प्रश्न क्या होगा ये आप सोच रहे होंगे कि सर ने एट्टी क्यों नहीं कराई, है ना। तो ऐसे ही आपका जो सीरियल चलते हैं उसमें ऐसे ही चलते हैं, लास्ट में करके वो ऐसी जगह छोड़ देंगे कि आपको नेक्स्ट लेक्चर के लिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए, नेक्स्ट सीरीज के लिए उसका वेट करना ही पड़ता है। तो वेट करिए, कल वो आएगा वीडियो, है ना। चलिए, थैंक यू।